Good morning everyone, आज है 6 फरवरी और आज के इस वीडियो में हम 6 फरवरी से रिलेटेड current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकेंगे वो सारे के सारे डिस्कस करने वाले हैं। सो, हर एक क्वेश्चन को मैं आपको पूरे डिटेल में समझाने की कोशिश करूंगा। सो, आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में पूरे पेशेंस के साथ एंड तक बने रहिएगा और वीडियो के एंड में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। और जैसा आप जानते हो कि इस चैनल पे 1 फरवरी से गिव गिव अवे स्टार्ट हो चुका है। सो आप उस गिव अवे में अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है उस वीडियो का, 2 मिनट की वीडियो है जहां से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आप पार्टिसिपेट कर पाओगे। सो अब आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, कल है 7 फरवरी, जहां मैंने आपसे कहा था कि मैं current affairs का पहला टेस्ट सीरीज लेके आऊँगा 7 फरवरी को, जहां मैं आपको 1 से लेकर 6 फरवरी तक के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस करवाए हैं वो 10 क्वेश्चंस उसमें से मैं सेलेक्ट करूंगा विद ऑप्शंस, और वो आपको वीडियो के एंड में मिलेंगे जहां आपको अटेम्प्ट करने होंगे। सो आपके जो भी आंसर होंगे आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताओगे। सो आप सब कल रेडी रहना, ठीक है, और अपनी प्रिपरेशन अच्छे से करो, ठीक है। सो यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। सो जैसा कि कल हमने पढ़ लिया था कि फरवरी 2023 में महाराष्ट्र के राजगीत को बदला गया और अब महाराष्ट्र का राजगीत हो चुका है जय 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 महाराष्ट्र माझा। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल द्वारा प्रदूषण से निपटने के लिए real time source apportionment supersite launch की गई, सुपर साइट लॉन्च की गई। कोलकाता, हैदराबाद, पुणे और विजयवाड़ा हवाई अड्डों पर मार्च 2023 से पेपरलेस एंट्री शुरू की जाएगी। पेपरलेस एंट्री होगी इन चारों हवाई अड्डों पे। एयर मार्शल अमरप्रीत सिंह भारतीय वायुसेना के नए उप प्रमुख नियुक्त किए गए। एयर मार्शल है Amarpreet Singh. The pulse conclave 2023 का आयोजन 16 से 18 फरवरी को मुंबई में किया जाएगा। 1 फरवरी से 5 फरवरी 2023 तक मध्य प्रदेश के मंदसौर में एशिया का पहला फ्लोटिंग फेस्टिवल का आयोजन किया गया था। 1 से 5 फरवरी को कहाँ किया गया था? मंदसौर में। उड़ीसा मुख्यमंत्री के सचिव हैं वी के पांडियन, इनको अभी हाल ही में एफआईएच प्रेसिडेंट अवार्ड 2023 से सम्मानित किया गया। जम्मू कश्मीर 4 से 14 फरवरी के बीच अपने पहले सरस मेले की मेजबानी कर रहा है। सरस मेले की मेजबानी कर रहा है। माधवेंद्र सिंह गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ नियुक्त किए गए। अब बात करते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। आज का पहला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के साथ initiative on critical and emerging technologies की शुरुआत की है? तो अभी हाल ही में भारत ने अमेरिका के साथ इसकी शुरुआत की है। आपको ध्यान होगा मई 2022 में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन और प्रधानमंत्री मोदी द्वारा रक्षा औद्योगिक सहयोग को बढ़ाने और विस्तार करने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी, initiative on critical and emerging technologies की, ठीक है, इसे ध्यान रखना। यह अभी भारत और अमेरिका के बीच शुरू की गई है।
बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में किस राज्य ने वाटर स्पोर्ट्स में चार गोल्ड मेडल अपने नाम किया? तो अभी हाल ही में मध्य प्रदेश में खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का जो आयोजन है ये 30 जनवरी से 11 फरवरी तक भोपाल में किया जा रहा है, ठीक है। और 2018 में खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत हुई थी। खेलो इंडिया यूथ गेम्स का हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली है। राजधानी क्या है? मध्य प्रदेश की भोपाल। स्थापना कब हुई थी? मध्य प्रदेश की 1 नवंबर 1956 को। और अभी के जो करंट सीएम है कौन है? शिवराज सिंह चौहान। इसे ध्यान रखना आप। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया? तो अभी हाल ही में 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया है। सबसे पहले बात करते हैं कि 1 फरवरी से अब तक कौन-कौन से इंपॉर्टेंट डे को सेलिब्रेट किया गया है। सबसे पहले 1 फरवरी को मनाया गया भारतीय तटरक्षक दिवस, ठीक है। 1 फरवरी 1977 में भारतीय तटरक्षक बल की स्थापना हुई थी। क्यों हुई थी? तो समुद्री माल की तस्करी को रोकने के लिए। 2 फरवरी को रूमेटाइड यानी गाठिया जागरूकता दिवस और विश्व आर्द्रभूमि दिवस मनाया गया। 4 फरवरी को विश्व कैंसर दिवस मनाया गया। भारत में लगभग हर साल 1 लाख लोगों की मौत, एक लाख कैंसर के मामले पाए जाते हैं और 2018 की एक रिपोर्ट के अनुसार लगभग 7 लाख लोगों की मौत हर साल होती है कैंसर की वजह से। सो आप इसे ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी प्रदेश सरकार अपने पहले सरस मेले 2023 की मेजबानी कर रही है? तो अभी हाल ही में जम्मू कश्मीर जो है अपने पहले सरस मेले 2023 की मेजबानी कर रही है। 4 से 14 फरवरी तक इसका आयोजन किया जा रहा है। कहाँ किया जा रहा है? जम्मू कश्मीर में। अच्छा, सरस मेला होता क्या है मैं आपको बता दूं। इस मेले में देश भर के जितने भी कारीगर, महिला स्वयं सहायता समूह अपने हस्तकला, करघर, कर, हथकरघा और अपने खाद्य पदार्थ का प्रदर्शन करते हैं, ठीक है। देश भर में जितने भी कारीगर होते हैं, महिला स्वयं सहायता समूह होती हैं, अपने हस्तकला, हाथ से जो बनाई हुई चीज़ें होती है, हथकरघा और अपने खाद्य पदार्थों का प्रदर्शन करते हुए नजर आते हैं, ठीक है। अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शहर रक्षक एक शाम गुजरात पुलिस के नाम कार्यक्रम की मेजबानी करेगा? तो अहमदाबाद इसकी मेजबानी करने जा रहा है गुजरात। आ, मैं आपको आगे बताता हूं। सबसे पहले गुजरात की बात हो रही है तो गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर। सबसे बड़ा शहर गुजरात का है अहमदाबाद। किस देश की सीमा से लगती है गुजरात? तो पाकिस्तान की सीमा से लगती है, इसे ध्यान रखना आप। वर्तमान की जो मुख्यमंत्री है यहाँ भूपेंद्र भाई पटेल हैं। वर्तमान राज्यपाल श्री आचार्य देवव्रत हैं। टोटल जिलों की बात की जाए तो गुजरात में 33 है। सबसे छोटा जिला है डांग, सबसे बड़ा जिला है कच्छ। लोक नृत्य की बात की जाए तो डांडिया गरबा, ये गरबा जो है बहुत ही फेमस डांस है यहाँ का, और रासलीला और पनिहारी ये यहाँ की प्रमुख लोक नृत्य है।
अगर मैं आपको जीआई टैग के बारे में पूछूं तो पेठापुर ब्लॉक प्रिंटिंग को यहाँ पे जीआई टैग मिला हुआ है, इसे ध्यान रखना आप। प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान की बात की जाए तो गिर राष्ट्रीय उद्यान है, नील सरोवर वन्यजीव अभ्यारण्य है, वेलावदार राष्ट्रीय उद्यान है, जम्बू घोड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य है, वसंदा राष्ट्रीय उद्यान है, आ, मिटियाला वन्यजीव अभ्यारण्य है, सुल्पनेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य है। ये कुछ यहाँ की प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान हैं। अगर लोकसभा सीटों की बात की जाए तो 26 है, राज्यसभा 11 है और विधानसभा 182 है, इसे ध्यान रखना आप। और गुजरात में ही ध्यान रखना आप, नागेश्वर और सोमनाथ मंदिर स्थित है। देश का जो पहला रेडियो स्टेशन दूधवानी है, जो पूरी तरह से पशुपालकों को समर्पित है, हाल ही में गुजरात में स्थापित किया गया है। अभी हाल ही में पीएम मोदी द्वारा गांधीनगर से मुंबई के बीच चलने वाली ट्रेन वंदे भारत एक्सप्रेस का शुभारंभ किया गया है, कुछ महीने पहले की बात है। और पीएम मोदी द्वारा गुजरात के अहमदाबाद, सूरत, गांधीनगर, वडोदरा, राजकोट और भावनगर में 36वें राष्ट्रीय खेलों का उद्घाटन 29 सितंबर से 12 अक्टूबर तक किया गया था। ठीक है, सो जितनी भी चीज़ें बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, आप वीडियो को पेशेंस के साथ एंड तक देखते चलिएगा। और ध्यान रखना आप, द्विवार्षिक डेफ एक्सपो का 12वां संस्करण गुजरात में आठ से बाईस, अठारह से बाईस अक्टूबर को आयोजित किया गया था, जिसकी थीम 2022 की रही पाथ टू प्राइड। प्रधानमंत्री मोदी द्वारा 17 अक्टूबर को गुजरात में P M J A Y M A योजना आयुष्मान कार्ड के वितरण की शुरुआत की गई। रिलायंस इंडस्ट्री ने गुजरात के हजीरा में भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट बनाने की घोषणा की है। किसने? रिलायंस इंडस्ट्री ने। गुजरात सरकार द्वारा हाल ही में खेल नीति 2022-27 लॉन्च किया गया है, जिसमें गुजरात में खेल प्रतिभाओं को बढ़ावा दिया जाएगा। और देख लो आप कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें ध्यान रखना, गुजरात के अहमदाबाद शहर में झूलती मीनार वाली मस्जिद स्थित है। इस मीनार के आ, बारे में ऐसा कहा जाता है, इस मीनार का नाम सीढ़ी बसीर मस्जिद है। ऐसा माना जाता है कि यहाँ किसी भी एक मीनार को अगर आप हिलाओगे तो दूसरी मीनार अपने आप हिलने लगती है। ठीक है, और गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि ग्रंथालय बनाया जा रहा है। और हाल ही में गुजरात के मोरबी शहर में, आपको याद होगा, मैं, मैंने आपको बताया था, मोरबी शहर के मच्छू नदी पर बने पुल के टूटने की वजह से काफ़ी लोगों की जान चली गई थी। आज से 2-3 महीने पहले की बात है। और गुजरात के मोढेरा सूर्य मंदिर को हाल ही में यूनेस्को के अस्थायी सूची में शामिल किया गया, मोढेरा सूर्य मंदिर। और भारतीय सेना द्वारा अहमदाबाद गुजरात में सैनिकों के लिए पहली बार थ्री डी प्रिंटेड घर सौंपे गए हैं, थ्री डी प्रिंटेड। और अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव का आयोजन 8 से 14 जनवरी 2023 को गुजरात में किया गया था, जिसकी थीम 2023 की है one earth one family one future. तो जितनी भी चीज़ें मैंने आपको गुजरात से रिलेटेड बताई, आप इसे ध्यान रखना।
अब बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2023 में कलिंग लिटरेरी फेस्टिवल का नौवां संस्करण किस शहर में शुरू होने जा रहा है? तो याद रखना ये उड़ीसा के भुवनेश्वर में शुरू होने जा रहा है। ये शुरू होगा 24 से 26 फरवरी 2023 के बीच, जहां अलग-अलग क्षेत्रों से 400 हस्तियां साहित्य, सिनेमा, मीडिया और राजनीति के प्रमुख भारत और विश्व के कठिन विषयों पर विचार विमर्श करते हुए नजर आएंगे। कलिंग लिटरेरी फेस्टिवल ये शुरू होने जा रहा है उड़ीसा के भुवनेश्वर में। अच्छा, उड़ीसा की बात हो रही है तो इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। देखो, उड़ीसा की राजधानी क्या है? भुवनेश्वर। पुराना नाम कलिंग। स्थापना कब हुई थी उड़ीसा की? तो 1 अप्रैल को। यहाँ के वर्तमान राज्यपाल कौन है? गणेशी लाल। और करंट सीएम कौन है यहाँ के? नवीन पटनायक। ध्यान रखना, उड़ीसा के मुख्यमंत्री द्वारा अभी हाल ही में मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की घोषणा की गई। और कौन-कौन सी करंट प्लान स्कीम्स वहाँ चल रहे हैं उसके बारे में आपको जानना बेहद ज़रूरी है। अगर आप उस स्टेट से हो, उस स्टेट से एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपके लिए बेहद जानना जरूरी है। और उड़ीसा राज्य सरकार द्वारा ध्यान रखना हाल ही में ड्रिंक फ्रॉम टैप सुविधा शुरू की गई है। उड़ीसा के 19 शहरों और कस्बों में इसकी शुरुआत की गई, जिसके तहत घरों के पानी, घरों में पानी के नलों के माध्यम से ट्वेंटी फोर इंटू सेवन पानी, आ, पीने का पानी आपूर्ति की जाएगी। और उड़ीसा सरकार द्वारा भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वैधशाला की घोषणा की गई है। और मैंने आपको बताया था कि हाल ही में धनु यात्रा उत्सव शुरू हुआ था उड़ीसा में। और भुवनेश्वर के राउरकेला में 13 से 29 जनवरी 2023 के बीच हॉकी वर्ल्ड कप 2023 खेला गया, 13 से 29 जनवरी के बीच। और उड़ीसा जल्द ही भारत का पहला झुग्गी मुक्त राज्य बनने जा रहा है। उड़ीसा में जग मिशन के लिए यूएन हैबिटेट का वर्ल्ड हैबिटेट अवार्ड 2023 उड़ीसा ने अपने नाम कर लिया। और देखा जाए तो हॉकी वर्ल्ड कप 2023 जीतने पर उड़ीसा सरकार द्वारा 1 करोड़ रुपए राशि की राशि की घोषणा की गई थी। और आप मुझे बताओगे कि पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप 2023 की विजेता टीम कौन सी रही? ठीक है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे। 13 जनवरी 2023 से पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप का 15वां संस्करण शुरू हुआ था, जो 29 जनवरी 2023 तक चला। उसमें विजेता टीम, विजेता देश कौन सी रही, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओगे। कलिंगा स्टेडियम भुवनेश्वर और बिरसा मुंडा स्टेडियम अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम राउरकेला में खेला गया था। ये जो बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम है, इसका उद्घाटन अभी हाल ही में किया गया, ये नया बना हुआ है, इसे भी आप ध्यान रखिएगा। भारत जो है पहली बार 1975 में पुरुष हॉकी वर्ल्ड कप जीता था, पहली बार। 13 से 29 जनवरी तक ये टूर्नामेंट खेला गया, आपको मालूम होगा। भारत ने अपना पहला मैच 13 जनवरी को स्पेन के खिलाफ खेला, राउरकेला के बिरसा मुंडा अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में। विजेता टीम भारत रही।
15 जनवरी को भारत ने इंग्लैंड के खिलाफ खेला और 19 जनवरी को भारत ने वेल्स के खिलाफ खेला। और ध्यान रखना आप, उड़ीसा में दुनिया की सबसे बड़ी हॉकी स्टिक जो 105 फीट लंबी है बनाई गई है। उड़ीसा के तट पर बैलिस्टिक मिसाइल पृथ्वी टू का हाल ही में सफल परीक्षण भी किया गया है। तो इतनी चीज़ें जो मैंने आपको बताई, तो उड़ीसा से रिलेटेड आप इसे ध्यान रखिएगा। सो वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है बट पेशेंस के साथ आप इसे देखते चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने प्लास्ट इंडिया 2023 सीईओ कॉन्क्लेव की अध्यक्षता की? हाल ही में तो मनसुख मंडाविया, ये भारत के स्वास्थ्य मंत्री हैं, स्वास्थ्य मंत्री हैं, इनके द्वारा अभी हाल ही में प्लास्ट इंडिया 2023 सीईओ कॉन्क्लेव की स्थापना, सॉरी, अध्यक्षता की गई है। इस कॉन्क्लेव में प्लास्टिक उद्योगों के 90 से अधिक सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ने भाग लिया। 1 से 5 फरवरी 2023 तक 11वें अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक प्रदर्शनी और कॉन्क्लेव का आयोजन किया गया था। ठीक है, इसे ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने अपने करेंसी से ब्रिटिश राजशाही की तस्वीर, ब्रिटिश राजशाही की तस्वीर हटाने की घोषणा की है? तो अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया द्वारा ये डिमांड किया गया है कि उनकी जो करेंसी पे क्वीन एलिजाबेथ की जो तस्वीरें लगी हुई थी, जो लगभग 100 सालों से ये परंपरा चलती आ रही थी, उनको अब हटाया जाएगा। ऑस्ट्रेलिया जो है, बात हो रही है ऑस्ट्रेलिया की, तो इसके बारे में आप कुछ जान लो। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप जो है विश्व का सबसे छोटा और सबसे कम जनसंख्या वाला देश है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का जो सबसे छोटा देश है वो है नौरू। ठीक है, नौरू, इसे ध्यान रखना आप। वर्तमान में जो यहाँ के प्रधानमंत्री हैं वो है एंथनी अल्बनीस। राजधानी है ऑस्ट्रेलिया की कैनबरा और यहाँ की जो करेंसी है वो ऑस्ट्रेलियन डॉलर है। ठीक है, तो ध्यान रखना आप ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड इतनी चीज़ें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी द्वारा भारत ऊर्जा सप्ताह का शुभारंभ कब और कहां किया जाएगा? तो ध्यान रखना ये जो भारत ऊर्जा सप्ताह है ये 6 से 8 फरवरी 2023 यानी आज से ही शुरू हो चुका है, ये बैंगलोर में किया जा रहा है। चीन, रूस, अमेरिका और ब्राजील जैसे कई अन्य देश इस कार्यक्रम में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिसका उद्देश्य ईंधन में इथेनॉल के मिश्रण को बढ़ावा देना है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसे ध्यान से सुनते हुए चलना। इसका उद्देश्य क्या है? ईंधन में इथेनॉल के मिश्रण को बढ़ावा देना। 2025 तक ईंधन में इथेनॉल को 20% तक बढ़ाया जाएगा। पहले चरणों में 13 राज्य और 100 पेट्रोल पंप को शामिल किया जाएगा। भारत ऊर्जा सप्ताह में 600 से अधिक प्रदर्शक, 34 से अधिक मंत्री और शीर्ष ऊर्जा कंपनी के सीईओ हिस्सा लेंगे। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस और आवास और शहरी मामलों के मंत्री कौन है अभी इंडिया में? हरदीप एस पुरी है। और कर्नाटक के मुख्यमंत्री कौन है? क्योंकि कर्नाटक में आयोजन हो रहा है, कर्नाटक के बेंगलोर में, तो बसवराज बोम्मई ये यहाँ के सीएम है। ठीक है, इसे ध्यान रखना आप। 6 से 8 फरवरी 2023 के बीच बेंगलोर में हो रहा है। क्या हो रहा है? भारत ऊर्जा सप्ताह का आयोजन। क्यों किया जा रहा है, किस उद्देश्य से? तो ईंधन में इथेनॉल को के मिश्रण को बढ़ावा देने के लिए। ठीक है, ये क्वेश्चन आप ध्यान रखना। नेक्स्ट और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, भारत की स्थानीय भाषाओं को डिजिटल दुनिया तक से बढ़ावा देने के लिए प्रोजेक्ट एलोरा किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा ये प्रोजेक्ट एलोरा लॉन्च किया गया है, जहां भारत की जो भी स्थानीय भाषाएं हैं ना उनको डिजिटल दुनिया से बढ़ावा दिया जाएगा। ठीक है, इसे ध्यान रखना आप। अब वीडियो के एंड में मैं आपसे आ, कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूं जिसका आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। सो, पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने नेशनल बीच सॉकर चैंपियनशिप अपने नाम किया? और सेकंड क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने 2025 तक राज्य को नशा मुक्त करने की घोषणा की है? ऑलरेडी इन दोनों क्वेश्चन का आंसर मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में दे रखा है, सो अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो आप जाकर देख सकते हो। सो I hope कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई हो। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो, थोड़ा सा भी कुछ सीखने को मिला हो, तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि आगे भी आपको इसी तरह की वीडियोस मिलती रहेगी। और हाँ, कल है 7 फरवरी, जैसा मैंने कहा था कि कल पहला टेस्ट आने वाला है 7 फरवरी को। सो आप ध्यान रखना कि कल 10 क्वेश्चंस लेकर आऊँगा, जो मैंने 1 तारीख से लेकर 6 तारीख तक के जितने भी current affairs के क्वेश्चंस मैंने आपको करवाए हैं।